जय हिंद दोस्तों, मैं मोहब्बत सिंह आपका टेक इसके यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। आपके काफ़ी समय से मेरे पास में कमेंट्स आ रहे हैं कि सर आप गूगल पे से बैंक अकाउंट में डायरेक्ट पैसे भेजने का वीडियो बनाओ। तो दोस्तों हमने आपके लिए वो वीडियो बना लिया है। हमारे बूढ़े माता पिता, रिश्तेदार आदि जो हमसे दूर रहते हैं और उनका बैंक अकाउंट होता है, परंतु वो PhonePe, Google Pay, Paytm application आदि को यूज करना नहीं जानते हैं। आज मैं आपको बताऊंगा कि गूगल पे की सहायता से डायरेक्ट बैंक अकाउंट में पैसे कैसे भेजें। वीडियो को बिना स्किप किए हुए पूरा देखें, जिसमें मैं आपको पूरा प्रोसेस लाइव दिखाऊंगा। अब मोबाइल की स्क्रीन पर चलते हैं।
सबसे पहले हम अपने मोबाइल में गूगल पे एप्लीकेशन को ओपन करते हैं। एंटर गूगल पिन, तो हम यहाँ पर हमारे गूगल पे अकाउंट के गूगल पिन डालते हैं। अब हमारे सामने गूगल पे एप्लीकेशन का ऑफिशियल पेज खुलकर सामने आ जाता है और ऊपर हमारे सामने सर्च बॉक्स होता है और राइट साइड में हमारी प्रोफाइल होती है। अब हम नीचे देखते हैं तो हमारे सामने आता है scan any Q R code, pay contacts, pay phone number, bank transfer, pay UPI ID और नंबर आदि। तो हम बैंक ट्रांसफर पे क्लिक करते हैं क्योंकि हमें डायरेक्ट बैंक में पैसे भेजने हैं बिना मोबाइल नंबर के। अब फिर हमारे सामने पेज खुलता है और वहाँ पर लिखा हुआ होता है एंटर रिसिपेंट डिटेल्स और नीचे account number, re enter account number, IFSC code और रिसिपेंट नेम। हम यहाँ पर जिस भी व्यक्ति को पैसे भेज रहे हैं उसके अकाउंट नंबर डालते हैं। अकाउंट नंबर डालने के बाद में दोस्तों हम री एंटर अकाउंट नंबर पे क्लिक करते हैं। अकाउंट नंबर को दोबारा डालने के बाद में हम आईएफएससी पे क्लिक करते हैं और यदि दोस्तों आपको आपके बैंक का आईएफएससी कोड पता नहीं है तो आपको सर्च फॉर आईएफएससी पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको अपना बैंक सेलेक्ट कर लेना है। बैंक सेलेक्ट करने के बाद में आपको यहाँ पर आपकी बैंक की ब्रांच का नाम लिखना होता है। अब आपके सामने नीचे ब्रांच का नाम आ जाता है तो आपको इसको सिलेक्ट कर लेना है और आपके सामने आईएफएससी कोड आ जाते हैं तो आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। अब हम यहाँ पर रिसिपेंट नेम में जिस भी व्यक्ति को पैसे भेज रहे हैं उसका नाम बैंक की पासबुक की सहायता से हूबहू लिखते हैं। अकाउंट नंबर, आईएफएससी कोड और उसका नाम डालने के बाद में हम कंफर्म पे क्लिक करते हैं तो हमारे सामने उस व्यक्ति का नाम आ जाता है और उसके खाते के लास्ट के फोर डिजिट आ जाते हैं। और नीचे दोस्तों आपके सामने अमाउंट का ऑप्शन होता है, तो आप जितने भी अमाउंट उसे भेजना चाहते हैं उसको यहाँ पर फिल करते हैं और एरो के निशान पे क्लिक करते हैं। अब आपके सामने नीचे आपका बैंक आ जाता है और नीचे लिखा हुआ होता है पे, तो आपको पे पे क्लिक करना है। अब हमारे सामने आता है enter six digit UPI pin, तो हम यहाँ पर हमारे यूपीआई पिन डालते हैं। यूपीआई पिन डालने के बाद में दोस्तों हम राइट के निशान पे क्लिक करते हैं। तो इस तरह दोस्तों हमारा गूगल पे की सहायता से बैंक अकाउंट में डायरेक्ट पेमेंट हो जाता है। इस तरह मैं आपको दिखा देता हूं कि पेमेंट कंप्लीट हो चुका है। धन्यवाद दोस्तों, वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।